गुड मॉर्निंग, आज है 24 मार्च फ्राइडे और यह है Intraday Idea Morning Update, जिसमें आपको आज के लिए मार्केट का डायरेक्शन बताया जाएगा। एक बार डिस्क्लेमर जरूर रीड करें। तो आइए देख लेते हैं आज के लिए कैसा रहेगा पूरे दिन का मार्केट सेटअप। अमेरिकी फेडरल रिजर्व द्वारा बैंकिंग क्राइसिस को इग्नोर करते हुए ब्याज दरों में 25 बेसिस पॉइंट्स की बढ़ोतरी के बाद कमजोर ग्लोबल इंडिकेटर्स के बीच 23 मार्च को भारतीय इक्विटी बेंचमार्क ने दो दिन के रैली को कम कर दिया। बंद होने पर सेंसेक्स दो सौ नवासी दशमलव तीन एक अंक या शून्य दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत की गिरावट के साथ सत्तावन हजार नौ सौ पच्चीस दशमलव दो आठ पर और निफ्टी पचहत्तर अंक या शून्य दशमलव चार चार प्रतिशत की गिरावट के साथ सत्रह हजार छिहत्तर दशमलव नौ शून्य पर बंद हुआ था। कमजोर शुरुआत के बाद बाजार सीमित दायरे में बंद रहा। पिछले घंटे की बिकवाली ने बाजार के निचले स्तर पर समाप्त होने के साथ डे के मध्य के सभी लाभों को मिटा दिया। सेक्टोरल मोर्चे पर मिलाजुला रुख देखा गया। रियल्टी, बैंक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और पीएसयू बैंक शून्य डॉट पाँच एक प्रतिशत नीचे थे, जबकि मेटल, एफएमसीजी और पावर के नामों में खरीदारी देखी गई थी। बीएसई मिड कैप इंडेक्स शून्य दशमलव चार फीसदी गिरा, जबकि स्मॉल कैप इंडेक्स फ्लैट बंद हुआ। सात बजे की क्लोजिंग के हिसाब से एसजीएक्स निफ्टी ट्रेड कर रहा फ्लैट नेगेटिव बीस पॉइंट्स सत्रह हजार पैंसठ के लेवल पे एंड ग्लोबल मार्केट भी फ्लैट क्लोज हुए। मिले जुले डेटा का सेगमेंट को देखते हुए उम्मीद है कि अपना इंडियन मार्केट आज फाट ओपन होने की संभावना है। वॉल स्ट्रीट गुरुवार को हायर बंद हुआ क्योंकि अमेरिकी ट्रेजरी सचिव जेनेट येलेन के आश्वासन से बाजार सहभागियों को आश्वस्त किया गया था कि अमेरिकियों की जमा राशि को सुरक्षित रखने के उपाय किए जाएंगे। सभी तीन प्रमुख यूएस स्टॉक इंडेक्स ने पहले की रैली को उलट दिया, अंतिम घंटे में पॉजिटिव एरिया में वापस आने से पहले लाल हो गए क्योंकि येलन ने अपनी कांग्रेस की गवाही फिर से शुरू की। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज पचहत्तर दशमलव एक चार अंक या शून्य दशमलव दो तीन परसेंट बढ़कर बत्तीस हजार एक सौ पाँच दशमलव दो पाँच पर, एस एंड पी पाँच सौ ग्यारह दशमलव सात पाँच अंक या शून्य दशमलव तीन शून्य परसेंट बढ़कर तीन हजार नौ सौ अड़तालीस दशमलव सात दो पर और नैस्डैक कंपोजिट एक सौ सत्रह दशमलव चार चार अंक या एक दशमलव शून्य एक परसेंट से बढ़कर ग्यारह हजार सात सौ सत्तासी दशमलव चार शून्य पर क्लोज हुआ। बाजार ने अपने पिछले दिन के लाभ को मिटा दिया और 23 मार्च को आधे प्रतिशत की लॉस के साथ सत्र को बंद कर दिया। फेडरल रिजर्व द्वारा 25 बीपीएस द्वारा फेड फंड की दर में वृद्धि के बाद ग्लोबल मार्केट में बेयरिशनेस देखने को मिली। निफ्टी पचास पचहत्तर अंक गिरकर सत्रह हजार सतहत्तर पर आ गया और डेली चार्ट पर ट्वीजर टॉप प्रकार का पैटर्न बना, जो कि एक बेयरिश रिवर्सल पैटर्न है क्योंकि दो दिनों की कैंडलस्टिक्स लगभग समान हैं। 16,950 से 16,900 के निचले एरिया से मौजूदा कमजोरी के दौरान बाजार को सपोर्ट मिलने की उम्मीद है। एंड 17,200 से 17,250 के लेवल से ऊपर एक निर्णायक कदम से तेजी में मजबूती आने की संभावना है। साप्ताहिक आधार पर अठहत्तर दशमलव पाँच सात लाख कॉन्ट्रैक्ट के साथ अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट 17,100 स्ट्राइक पर देखा गया, जो आने वाले दिनों में निफ्टी के लिए एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस लेवल होने की उम्मीद है। इसके बाद 17,200, जिसमें अड़सठ दशमलव छह चार लाख कॉन्ट्रैक्ट शामिल हैं, और सत्रह हजार तीन सौ तिरपन दशमलव शून्य एक लाख से अधिक कॉन्ट्रैक्ट हैं।
जो क्रमशः रेजिस्टेंस के रूप में वर्क करेगा। साप्ताहिक आधार पर हमने चौंसठ दशमलव तीन दो लाख कॉन्ट्रैक्ट के साथ अधिकतम पुट ओपन इंटरेस्ट सत्रह हजार स्ट्राइक पर देखा है, जो आने वाले दिनों के लिए एक महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल होने की उम्मीद है। इसके बाद 16,500, जिसमें चौवन दशमलव चार चार लाख कॉन्ट्रैक्ट शामिल हैं, और 16,800, जहां हमारे पास 43.3 लाख कॉन्ट्रैक्ट हैं, जो क्रमशः सपोर्ट के रूप में वर्क करेगा। पिवट चार्ट के अनुसार निफ्टी को 17,048 पर सपोर्ट मिला है। इसके बाद 17,010 और 16,949 पर है। यदि इंडेक्स ऊपर जाता है तो देखने के लिए प्रमुख रेजिस्टेंस लेवल 17,170 हैं। इसके बाद 17,208 और 17,269 हैं। ट्रेडिंग सेशन के दूसरे भाग में बैंक निफ्टी में बियर्स मजबूती के साथ वापस आ गए और इंडेक्स में हाई लेवल से बिकवाली का दबाव देखा गया। इंडेक्स तीन सौ बयासी अंक या एक प्रतिशत गिरकर उनतालीस हजार छह सौ सत्रह पर आ गया और डेली चार्ट पर लॉन्ग अपर शैडो के साथ बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न बना, जो हाई लेवल पर बिकवाली का संकेत देता है। इंडेक्स को ऊपर की चाल को जारी रखने के लिए क्लोजिंग आधार पर चालीस हजार के लेवल को पार करने की आवश्यकता है। इंडेक्स के उनतालीस हजार से चालीस हजार की रेंज में व्यापार करने की संभावना है और दोनों तरफ एक ब्रेक ट्रेंडिंग चाल तय करेगा। पिवट चार्ट के अनुसार जो एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा उनतालीस हजार पाँच सौ बयालीस पर है। इसके बाद उनतालीस हजार तीन सौ नवासी और उनतालीस हजार एक सौ इकतालीस है। ऊपर की ओर प्रमुख रेजिस्टेंस लेवल चालीस हजार अड़तीस हैं। इसके बाद चालीस हजार एक सौ इक्यानवे और चालीस हजार चार सौ उनतालीस हैं। साप्ताहिक आधार पर अधिकतम कॉल ओपन इंटरेस्ट चालीस हजार स्ट्राइक पर देखा गया, जो आने वाले दिनों में निफ्टी के लिए एक महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस लेवल होने की उम्मीद है। साप्ताहिक आधार पर अधिकतम पुट ओपन इंटरेस्ट उनतालीस हजार पाँच सौ के बाद उनतालीस हजार स्ट्राइक पर देखा है, जो आने वाले दिनों के लिए एक महत्वपूर्ण सपोर्ट लेवल होने की उम्मीद है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंतिम आंकड़ों से पता चलता है कि विदेशी संस्थागत निवेशकों एफआईआई ने नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपए के शेयर बेचे, जबकि घरेलू संस्थागत निवेशकों डीआईआई ने 23 मार्च को एक हजार छह सौ उनहत्तर करोड़ रुपए के शेयर खरीदे। यस्टरडे इंडिया विक्स, जो अगले 30 दिनों में अपेक्षित बाजार की अस्थिरता को मापता है, दो दशमलव एक छह प्रतिशत लुढ़कने के बाद चौदह दशमलव चार नौ के लेवल पर पहुंच गया। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने 24 मार्च के लिए अपनी एफ एंड ओ प्रतिबंध सूची में हाल को जोड़ा है and Biocon and India bull को बरकरार रखा है। एफ एंड ओ खंड के तहत प्रतिबंधित प्रतिभूतियों में वे कंपनियां शामिल हैं जहां डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट बाजार की व्यापक स्थिति सीमा के पचानवे प्रतिशत को पार कर चुके हैं। इंट्राडे स्टॉक्स का video pin comment and description में दिया है, आप देख सकते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video. Happy trading.